Hello everyone, in this video I am doing question number 1 of HOTS of chapter 2 cubes and cube roots class 8th D.A.V. तो ये मैंने क्वेश्चन लिख दिया। इसमें तीन बार क्यूब रूट का साइन लगा हुआ। आप क्या करो 288 की साइड में फैक्टराइजेशन करो पहले तो इसकी। टू वन ज़ार टू, टू फोर ज़ार एट, टू फोर ज़ार एट, टू सेवन ज़ार फोर्टीन, टू टू ज़ार फोर, टू से सेवेंटी टू डिवाइड करेंगे थर्टी सिक्स आएगा, थर्टी सिक्स को टू से करेंगे एटीन आएगा, एटीन को टू से करेंगे नाइन आएगा, नाइन को थ्री से करेंगे थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री वन ज़ार थ्री। तो अब आपको स्पेस जो है वो एम्पल चाहिए, तो आपने ऐसे क्यूब रूट का साइन लगाया। 288 में कितनी बार टू आया है? वन टू थ्री फोर फाइव बार। तो मैंने two into two into two into two into two लिख दिया। और थ्री कितनी बार था? दो बार, तो मैंने थ्री इंटू थ्री लिख दिया। ठीक है, अब आगे क्यूब रूट का साइन लगा है, मैं वो भी लगा रहा हूं। क्यूब रूट 72 की फैक्टराइजेशन, तो यहां से देख लो आप 72 की फैक्टराइजेशन, ये two into two into two, तीन बार टू, वन टू थ्री, और कितनी बार थ्री था? दो बार, थ्री इंटू थ्री। अब 27 का क्यूब रूट की बात की गई, राइट? तो 27 का क्यूब रूट, फिर से वो क्यूब रूट का साइन लगाओ। 27 की फैक्टराइजेशन क्या होती है? Three into three into three, right? फिर वो इक्वल टू लगाकर लंबा सा क्यूब रूट का साइन लगा दो। यहां पर आप क्या करो, अभी इसका कोई आप ग्रुपिंग वगैरह ना बनाओ। कितनी बार टू था? वन टू थ्री फोर फाइव, आप फाइव बार फिर से लिख दो, वन टू थ्री फोर फाइव। कितनी बार थ्री था? दो बार, आप फिर से लिख दो थ्री इंटू थ्री। अब यहां पर वो लंबा सा क्यूब रूट का साइन लगाओ ऐसे। कितनी बार टू है? थ्री बार, वन टू थ्री। कितनी बार थ्री है? दो बार, थ्री इंटू थ्री। अब यहां आप ग्रुप बना दोगे, ये देखो ये three into three into three का एक ग्रुप बना, तो इसका जो क्यूब रूट है वो सिर्फ एक थ्री आ गया। ये लिख दिया मैंने एक थ्री, राइट? तो अब इसमें एक ग्रुप जो है वो बन गया ये two into two into two का, और three into three into three का एक ग्रुप बन गया ये। अब आगे करते हैं, फिर लंबा सा क्यूब रूट का साइन लगाओ।
जितने टू थे दोबारा लिख दो, कितने थे? Five, one two three four five. Three कितने थे? दो बार, तो थ्री इंटू थ्री लिख दो। अब आप यहां से ग्रुपिंग में से एक एक नंबर बाहर लेकर आओ तो ये क्यूब रूट का साइन खत्म हो जाएगा। तो मल्टीप्लाइड एक टू मल्टीप्लाइड एक थ्री, राइट। अब आप सारे ही टू इकट्ठे कर दो, क्यूब रूट का साइन लगाओ, जितने भी टू थे, one two three four five six two थे, one two three four five six, और थ्री कितनी बार है? थ्री बार, three into three into three. देखो कितने आराम से क्वेश्चन धीरे धीरे हो रहा है। यहां पर आप इसका एक ग्रुप बना दो, ये ग्रुप बना दो ट्रिपलेट्स में, एक ग्रुप बना दो। अब क्यूब रूट है तो ग्रुप में से एक नंबर एक बार लेना पड़ेगा। यहां से टू ले लिया, अगले में से टू ले लिया और अगले में से थ्री ले लिया। Two two jar four, four three jar twelve. इतने बड़े क्वेश्चन का आंसर इतना छोटा सा आया। स्टेप वाइज चलोगे तो सारे क्वेश्चंस के आंसर इजी होते जाएंगे। Hope you have understood the solution of this HOTS of chapter 2 cubes and cube roots. So like the video, comment and subscribe the channel and share the link of the channel with others. Thank you.